सर्दियों के मौसम में गरीब और ज़रूरतमंद लोग भी ठिठुरने से बच सके, इस पहल के साथ और इस सोच के साथ प्रयाग फाउंडेशन द्वारका सेक्टर 15 विकास विहार में कंबल वितरित कर रही है। आप यहाँ देख सकते हैं कि रंग बिरंगे कंबल यहाँ पर रखे हुए हैं। अभी यही कंबल गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को बांटे जाएंगे, जिससे कि वो लोग भी अपने आप को इस ठंड के प्रकोप से बचा सके। इस वक्त हमारे साथ यहाँ जो फाउंडेशन है उसके मेंबर मौजूद हैं। सबसे पहले हम आपसे बात करेंगे सर। सर ये बताइए कि लगभग आज कितने लोगों को कंबल वितरित किया जाएगा?
101 लोगों को किया जाएगा। तो उसमें हमारे सम्माननीय अतिथि यहाँ के काउंसलर्स भी आएंगे अभी। तो एक्चुअली में गरीब जो असहाय लोग हैं हम उन्हीं को करते रहते हैं ये। <clears throat> गर्मियों के सीज़न में हम प्लांट्स वगैरह का करते हैं जुलाई से अगस्त के बीच में। तो नेक्स्ट हमारा अभी फिर प्रोग्राम है प्लांट्स का, 500 प्लांट्स कम से कम हम लगाएंगे।
सर आप बताइए कि 101 लोगों को आज कंबल वितरित किया जाएगा, उद्देश्य क्या है, किस सोच के साथ आपने इसकी शुरुआत की?
जी मैम, हमारा प्रयाग फाउंडेशन हमेशा से असहाय और बेसहारा लोगों के लिए समाज में सहारा का काम करता है। अभी सर्दियों भर हमारा पूरा उत्तर प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा में ये चल रहा है। विज़न हमारा है कि ज़्यादा से ज़्यादा असहाय महिलाओं को, असहाय लोगों को कंबल पहुंचाया जाए, जिससे उनका, तो अभी हमारा ये जो प्रोग्राम है वो 101 कंबल वितरण है जो विकास विहार के असहाय लोगों को दिया जाना है। आ, हमारा 101 लोगों को अभी कंबल दिया जाएगा और हमारी प्रयाग फाउंडेशन की टीम पूरी तत्पर है। लोग आने शुरू हो गए हैं और हमारे चीफ गेस्ट हैं अभी यहाँ के जो काउंसलर हैं इस एरिया के, उनको भी बुलाया गया है, वो भी आने वाले हैं, 10 मिनट में पहुँच रहे हैं।
तो 101 लोगों को यहाँ पर कंबल वितरित किया जाएगा। जो असहाय और गरीब लोग होते हैं उन्हें ही यहाँ पे जो कंबल वितरित किया जाता है। आप बताइए सर, कंबल वितरण के अलावा और सर्दियों में और किस तरह की मुहिम आप चलाते हैं गरीब लोगों के लिए?
देखिए, सर्दियों में हम ज़रूरतमंदों के लिए ये कंबल बांटने का काम करते हैं। इसके अलावा उन लोगों के लिए जिनके लिए सर्दियों में पहनने के लिए पाँव में चप्पल तक नहीं है, हम उनके लिए भी काम करते हैं। हम उनके लिए चप्पल वितरण का काम करते हैं। और इसके अलावा जहाँ तक हो सके हम उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं। हम ये भी कोशिश करते हैं कि वो लोग जो अपनी रात रोड पे गुजारते हैं उनके लिए हम अगर कुछ तंबू या टेम्परेरी कुछ ऐसी अरेंजमेंट कर सकें जिससे कि उनकी रात गुजर सके। तो सिर्फ कंबल देना नाकाफ़ी होगा, तो रात को अगर उनके लिए अगर कोई तंबू या कुछ इस तरह का पॉलिएस्टर का कुछ डाला जा सके जिससे कि उनकी ओस और इन चीज़ों से राहत मिल सके उनको, इसके लिए भी हमारी संस्था का।
सर आप बताइए, जो प्रयाग फाउंडेशन है लगभग कितने सालों से इस तरह के सामाजिक कार्यों में लगी हुई है?
सात छः साल हो गए मैम, पूरे छः साल से लगी हुई है। गर्मियों में गर्मी के वस्त्र वगैरह हैं और बेसहाय बच्चे वगैरह बुक्स वगैरह, नोटबुक्स वगैरह हैं। अभी आगे हमारा जैसे हरियाणा वगैरह में प्रोग्राम है, स्वेटर वगैरह, जर्सी वगैरह, बरसात के दिनों में छाता वगैरह देना, और जितना भी हम समाज में सेवा कर सकते हो जिस टाइप की भी समय के हिसाब से, तो हम उनकी सेवा करते रहते हैं मैम। हाँ,
अभी जैसे सर्दियों का की शुरुआत हो चुकी है, तो आज सबसे जो आपका पहला कार्यक्रम है वो कंबल वितरण का विकास विहार से की शुरुआत हो रही है। अब धीरे धीरे और कितनी जगह इस तरह कंबल वितरित किया जाएगा?
आगे मैम हरियाणा में जाएंगे हम, हरियाणा में रोहतक डिस्ट्रिक्ट में जाएंगे, वहाँ पर भी ऐसे बेसहारा लोगों के लिए जर्सी वगैरह, स्वेटर वगैरह का काम करेंगे। और बाकी फिर जब भी उनकी ज़रूरत होगी मेडिकल वगैरह के कैंप भी लगाएंगे हम लोग, उसके हिसाब से काम करेंगे।
सर आप बताइए कि जो प्रयाग फाउंडेशन है लगभग कई तरह के सामाजिक कार्य यहाँ कर रही है गरीब लोगों के लिए, इसके अलावा और किस तरह के कार्यों में आप रुचि रखते हो और आपको क्या लगता है कि और भी काम आपको करने चाहिए लोगों के लिए?
इसका उद्देश्य बहुत बड़ा है। जैसा आप देखते हैं, मैं सेवा सर्वोपरि हमारा जो है मेन सूत्र वाक्य है, इसको लेकर हम चलते हैं। तो सेवा कई आयाम में हो सकती है, गरीबों के लिए भी हो सकती है, जैसे भी सर्दियों में कंबल वितरण का प्रोग्राम है, और, और मतलब हम गौ रक्षा के भी ले लेके चलते हैं। मतलब आयाम बहुत बड़ा है और हम जो है समय के हिसाब से जो उचित पड़ता है, जैसे सर्दियों में गरीबों के लिए आप देख रहे हैं कुछ लोग अभी आए पर हैं, तो इनका करीब यहाँ पर सौ दो सौ कंबल बंटेंगे, तो सर्दियों के लिए उचित है। और गर्मियों के लिए हम देखते हैं प्याऊ लगवाना, पानी पिलाना, जिस तरह की भी सेवा हो सकती है करते हैं। हमारा मेन है एक सेवा सर्वोपरि है, सेवा को लेकर हम चलते हैं, सेवा किसी भी तरह की हो सकती है।
तो बिल्कुल कि सेवा सर्वोपरि है, सेवा किसी भी तरह की हो सकती है। एक नए आयाम के साथ यहाँ पर प्रयाग फाउंडेशन पिछले छः से सात सालों से इस तरह के सामाजिक कार्य यहाँ पर कर रहा है, क्योंकि जब गर्मी होती है तो लोगों को उस समय प्यास बहुत ज़्यादा लगती है, तो ऐसे में यहाँ ये प्याऊ की व्यवस्था भी करते हैं। और साथ ही अगर सर्दियों की बात करें तो जो सामर्थ्यवान लोग होते हैं वो तो अपने आप को ठंड से बचाने के लिए कंबल और रज़ाई की व्यवस्था कर लेते हैं, लेकिन जो गरीब और असहाय लोग होते हैं वो इस ठंड के प्रकोप से या तो अपनी जान दे देते हैं या फिर ठिठुरते रहते हैं। इसी एक सोच और पहल के साथ ये फाउंडेशन है पिछले कई सालों से इस तरह के काम कर रही है। इस वक्त यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे कुछ गरीब लोग यहाँ पर आ चुके हैं। ये महिलाएं हैं जो जिन्हें यहाँ पर कंबल वितरित किया जाएगा। मैं कहना चाहूँगी समिति के लोगों से कि एक कंबल इन महिलाओं को जो है यहाँ पर कंबल दिए जाए, जिससे कि हमारे कैमरे में भी ये कैद हो कि जो वाकई में ये आप काम कर रहे हैं वो बहुत ही एक सामाजिक काम है और सही मायने में इन लोगों को एक सर्दियों के मौसम में कंबल वितरित किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अब एक एक करके इन लोगों को कंबल वितरित किए जाएंगे। ये वो गरीब महिलाएं हैं जो ठंड से बचने के लिए यहाँ पर कंबल लेने के लिए पहुंची हैं। शायद ये कंबल जो है इनको कहीं ना कहीं ठंड से बचाने के लिए काफ़ी कारगर साबित होंगे। कैमरा पर्सन जिशान के साथ मैं चेतना चौधरी, Nation Live दिल्ली।